हेलो दोस्तों नमस्कार आप सभी का स्वागत है दोस्तों इस वीडियो में रीट शिक्षक बरती के से जुड़ी एक बड़ी खबर आपके लिए लेके आया हूँ वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है अगर आपने भी तक हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को जुरूर दबा लीजिए ताके आने वाले सबी लेटेस्ट खबरों की जानकारी आपको सब से पहले मिलती रहे तो देखे दोस्तो यह न्यूज आप देख सकते हो रीट थर्ड ग्रेड शिक्षक बरती प्रिक्ष्या पर फैसला कल जिया दोस्तो राजस्तान के ग्यारा लाख बेरोजगारों को शिक्ष्या विवाग की थर्ड ग्रेड शिक्षक बरती का बेसबरी से इंतजार है अबेर्थी इस बर्ती की गोशना के बाद आठ महीने से इंतजार कर रहे हैं और 31,000 पदों की बर्ती को लेकर शिक्षय विभाग की तयारिया यूं तो अंतिम दोर में हैं लेकिन ओवरेज होने के डर से केंडिडेट जल्द इस बर्ती की तारिक जारी होने की उमीद संजोए बैठे हैं राजे के परतियों की परिक्षयाओं की तयारी कर रहे अबर्तियों को यदि किसी बर्ती का बेसबरी से इंतजार है तो वो है रीट शिक्षक बर्ती 24 देसंबर 2019 को मुख्य मंत्री असो गैलोत ने 31,000 पदों पर शिक्षक बर्ती के लिए रीट बर्ती परिक्षया के आयोजिन की गोशना की थी और इसके बाद शिक्षया मंत्री गोविन सिंग डोटासरा ने भी परिक्षया 2 सितंबर 2020 को आयोजित करवाने की गोशना की थी लेकिन करीब 8 महीने बीच जाने के बाद भी प्रदेश के करीब 11,000,000 विरोजगारों को बर्ती की विग्यप्ती, पैटर्न और परिक्षया तिति का इंतजार है अब एरतियों के माने तो बड़ी तादाद में ऐसे केंडिडेट भी इस परिक्षया में सामिल है जो ओवरेज होने की इस्तिति में है और लंबे समय से इस परिक्षया की तयारी कर रहे हैं यदि अब भी और देरी की जाती है तो उन्हें बड़ा नुकसान जिलना पड़ेगा और रीट शिक्षक बर्ती प्रिक्षया को लेकर प्रदेश के करीब 11 लाग से ज़्यादा बेरोजगार तयारी कर रहे हैं और जो कई बार शिक्षया मंत्री और मुख्य मंत्री समय जन प्रतीनी दियों को लेकर है लेकिन अभी तक इस पर विभाग ये नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ है ऐसे में बेरोजगारों ने चेतावनी देते हुए कहा है कि अगर राज्य व्यापी कड़ा अंदोलन किया जाएगा और शिक्षया मंत्री गोवें सिंग डोटासरा ने पहले मई महीने तक इस प्रिक्षया को सितंबर में आयुजित करवाने की बात कह रहे थे लेकिन कورोना काल का लंबा खिछने के चलते प्रिक्षया का समय और आघर टाल दिया गया हाल ही में प्री DLA की प्रिक्षया कोरोना गाइडलाइन्स के साथ खराए गई तो इससे बेरोजगरों की उमीदए जगी है कि प्रतियों की प्रिक्षा भी सरकार पूरे इतियात के साथ करवा सकती है तो यहां पर यह आप क्लियरली देख सकते हो आपका कल इस पर फैसल आएगा कि आपके एक्जाम कब तक हो सकती है डेट गोशित हो सकती आपकी कल तक है तो रीट से जुड़ी हर खबर सबसे पहले प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को जुरूर दबा लीजिए चाहिंद बंदे मातरम